हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Chittagong Armoury Raid और उसके लीडर सूर्या सेन को कवर करेंगे। बट किसी भी रेवोल्यूशनरी के बारे में पढ़ते समय हमें एक बात याद रखनी चाहिए, और वो बात ये है कि हर एक रेवोल्यूशनरी, चाहे वो सूर्या सेन हो, भगत सिंह हो या फिर कोई और रेवोल्यूशनरी लीडर, वो ये जानते थे कि वो जो कर रहे हैं उससे देश आज़ाद नहीं होगा, फिर भी वो अपनी उस रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी के लिए जान देने के लिए तैयार थे, क्योंकि उन्हें पता था कि उनकी उस रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी के कारण हज़ारों लोग इंस्पायर होकर आगे बढ़ेंगे और उससे देश आज़ाद होगा। तो चलिए इस आइडियोलॉजी को समझते हुए हम सूर्य सेन और उनकी Chittagong Armoury Raid को पढ़ते हैं। सूर्य सेन का जन्म 1894 में हुआ था। साल 1916 में जब ये मुर्शिदाबाद के बहरमपुर कॉलेज में पढ़ रहे थे तो उस समय इन्होंने कॉलेज के साथ साथ अनुशीलन समिति को भी ज्वाइन कर लिया था। आपको पता ही है कि अनुशीलन समिति एक रेवोल्यूशनरी सीक्रेट सोसाइटी थी, जिसे हम पिछली videos में ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। पढ़ाई पूरी होने के बाद जब ये वापस अपने गांव चितागोंग पहुंचे तो यहाँ के नेशनल स्कूल में बच्चों को मैथमेटिक्स पढ़ाने लगे और इसीलिए बच्चों और गांव वालों के बीच ये मास्टर दा के नाम से जाने जाने लगे। चितागोंग में रहते हुए इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी। 1918 में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के चितागोंग ब्रांच के प्रेसिडेंट चुने गए और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी इन्होंने बढ़ चढ़कर पार्ट लिया। बट क्योंकि ये अनुशीलन समिति से जुड़े हुए थे इसीलिए ये एक हार्डकोर रेवोल्यूशनरी थे। बट हो सकता है कि अपनी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को अंडर कवर रखने के लिए इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली हो और इनकी इन्हीं रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ के चलते 1926 से 1928 के बीच इन्हें जेल में रखा गया। मास्टर दा को अगर किसी इवेंट ने सबसे ज़्यादा इंस्पायर किया तो वो थी आयरलैंड की 1916 की ईस्टर राइजिंग। इस ईस्टर राइजिंग के मेन हीरो थे आयरलैंड के एक स्कूल मास्टर। मास्टर दा ने भी अपने मन में ये ठान लिया था कि जो वहाँ हुआ है अब वो यहाँ भी होगा। ब्रिटिश एम्पायर के खिलाफ एक आर्म्ड रिबेलियन, चितागोंग को बंदूक के दम पर आज़ाद कराया जाएगा, चाहे वो कुछ ही दिनों के लिए सही, बट अगर ये मैसेज पूरे देश तक पहुंचा तो हो सकता है कि एक एक करके पूरा देश ब्रिटिश रूल से आज़ाद हो जाए। और इसी ऑब्जेक्टिव के साथ सूर्य सेन ने प्लान की Chittagong Armoury Raid. आर्मरी उस जगह को कहा जाता है जहाँ पर हथियार रखे जाते हैं। अब बात यह है कि ये आर्मरी रेड होगी कैसे? ब्रिटिश फोर्सेस को चुनौती देनी है तो कुछ लोगों की ज़रूरत होगी, तो इसके लिए सूर्य सेन ने उन बच्चों की फ़ौज तैयार की जिन्हें ये पढ़ाया करते थे। ये बच्चे जो मात्र 10-15 साल के थे, इन्हें एक फ़िज़िकल ट्रेनिंग के ज़रिए फ़ौज में तब्दील कर दिया गया। इस फ़ौज का नाम रखा गया इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। बट ध्यान देने वाली बात यह है कि मास्टर दा ने इस आर्मी को इंडियन रिपब्लिकन आर्मी नहीं बल्कि Indian Republican Army Chittagong branch कहा, क्योंकि उम्मीद ये थी कि देश के कोने-कोने में आने वाले समय में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी बनेगी जो अपने अपने एरियाज़ को आज़ाद कराएगी। हालांकि इस इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की चितागोंग ब्रांच में सिर्फ 60-65 ही बच्चे थे।
इन साठ पैंसठ एक्टिविस्ट को लीड करने के लिए कुछ और लोग भी थे, जैसे कि अनंत सिंह, गणेश घोष और लोकनाथ राय। हालांकि ये लीडर्स भी बीस बाईस साल के ही थे। इसके अलावा मास्टर दा की टीम में कुछ विमेन लीडर्स भी थी, जैसे प्रीतिलता वाडेदार और कल्पना दत्त ने भी बहुत ही अहम रोल निभाया। तो ऑब्जेक्टिव था Chittagong Armoury Raid और टीम तैयार थी। अब बारी थी एक डिटेल्ड प्लान की। चिटागोंग की दो मेन आर्मरीज को आइडेंटिफाई किया गया, बट ऑब्वियस सी बात है कि अगर आर्मरी पर रेड की गई तो टेलीग्राफ लाइन और टेलीफोन लाइंस के थ्रू आसपास के एरियाज से ब्रिटिश फोर्सेस को तुरंत खबर की जा सकती थी, जिससे इनका पूरा प्लान फेल हो सकता था। इसीलिए प्लान में टेलीग्राफ लाइंस और टेलीफोन लाइंस को भी ध्वस्त करने को शामिल किया गया। इसके अलावा किसी भी तरह की दूसरी ब्रिटिश फोर्सेस चिटागोंग में ना आ सकें, इसके लिए रेलवे लाइंस को भी ध्वस्त करना ज़रूरी समझा गया। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी ग्रुप्स में डिवाइड हो गई और 18 अप्रैल 1930 की शाम को इन्होंने दोनों आर्मरीज को अपने कब्जे में ले लिया। प्लान के तहत टेलीग्राफ लाइंस, टेलीफोन लाइंस और रेलवे ट्रैक्स को भी ध्वस्त कर दिया गया। चिटागोंग अब पूरी तरह से इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के कब्जे में था। सूर्य सेन ने उसी रात भारत के झंडे को फहराया और चिटागोंग की प्रोविजनल गवर्नमेंट की घोषणा की। अब इस पूरे प्लान में एक चीज़ गड़बड़ हो गई थी। इनको यूरोपियन क्लब को भी हथियाना था, लेकिन यूरोपियन क्लब में उस दिन छुट्टी थी और इसीलिए जो ब्रिटिश फोर्सेस थी उसको ये एक साथ पकड़ नहीं पाए। तो अब इनको पता था कि ब्रिटिश फोर्सेस अब आती ही होगी। ऐसे में एक सेफ प्लेस की तलाश करते हुए ये चिटागोंग हिल रेंजेस पहुंच गए और जैसा कि एक्सपेक्टेड था, ब्रिटिश फोर्सेस ने इन्हें चारों तरफ से घेर लिया था। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी और ब्रिटिश फोर्सेस के बीच गन फाइट में ज़्यादा नुकसान ब्रिटिश फोर्सेस को ही हुआ, क्योंकि इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के पास हाइट का एडवांटेज था। अब आगे की कहानी हम टाइमलाइन के थ्रू समझते हैं। हमने देखा कि अप्रैल 1930 में Chittagong Armoury Raid हुई और उसके ऑलमोस्ट दो ढाई साल तक सूर्य सेन आसपास के गांव में रहते हुए गुरिल्ला वारफेयर करते रहे और फिर फरवरी 1933 में सूर्य सेन को भी पकड़ लिया गया। बाकी साथी तो पहले ही पकड़े जा चुके थे। अरेस्ट के बाद इन्हें एक बहुत ही दर्दनाक टॉर्चर झेलना पड़ा और फिर जनवरी 1934 में इन्हें फांसी दे दी गई। ये थी पूरी कहानी Chittagong Armoury Raid की। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.